पत्थरचट्टा का ये पौधा पथरी के लिए रामबाण इलाज का काम करता है। इसके पत्ते धो के पानी से अच्छे से और खा के फिर पानी पी लें। एक पत्ता रोज खाएं, पथरी बिल्कुल निकल जाएगी।
नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको पत्थरचट्टा के प्लांट के बारे में बताऊंगी। पथरी के लिए रामबाण का काम करता है ये। मैंने अपने एक दूसरे चैनल पे इसकी वीडियो डाली है, उसमें काफ़ी कमेंट होते हैं कि हमारी जो पथरी है ना, इसको खाने से निकल गई। तो कई लोग ये पूछते हैं कि भाई कहाँ मिलता है ये ना, नर्सरी में आराम से मिल जाता है और इसको पत्ते से भी हम उगा सकते हैं। ये पत्ता जो है ना, ये मिट्टी में रख दो, इसी में प्लांट बन जाएंगे। मैं आपको दिखाऊंगी अभी आपको कैसे इसका प्लांट लगाना है। कलम से लग जाता है ये, पत्ते से भी लग जाता है और बिल्कुल सिंपल मिट्टी में, इसकी बहुत ज़्यादा कोई केयर नहीं है। इसके बारे में मैं पूरी जानकारी दूंगी आपको। और इसको एक पत्ता हम रोज़ खा सकते हैं। जैसे अगर हमारे कहीं दर्द है, एडी में दर्द हो या कहीं सूजन हो, तो गरम तवा करके उस पर इसको हल्का सेक कर लो तेल लगा के, और फिर वहाँ इसको जितना बर्दाश्त कर सकें आप उतना गरम लगा लें या बांध लें, तो इससे आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। और जैसे सर दर्द हो, सर दर्द पे इसका पत्ता एक तोड़ के रख लो सर दर्द में माथे पे, तो उससे भी बहुत आराम मिलता है। इसके बहुत ज़्यादा फ़ायदे बताए गए हैं। पथरी जो किडनी स्टोन होती है ना, वो बिल्कुल निकल जाती है इससे। एक पत्ता इसका रोज़ धो के अच्छे से खा लें और ऊपर से पानी पी लें, फिर उसके बाद एक घंटा आप इससे कुछ ना खाएं, तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा काम करता है। और जैसे सूजन आ जाती है उस जगह इसको हम बांध सकते हैं गरम करके, तेल में तेल लगा लो इसमें, पत्ते में गरम करके और लगा लो। जैसे कई बार हमारे ए गट्टा होता है ना, वहाँ इसमें दर्द हो जाता है, हाथ के जो अंगूठे के ऊपर जो हड्डी होती है इसमें दर्द हो जाता है, तो उसमें बहुत ज़्यादा ये फ़ायदा करता है। तो चलो मैं इसकी दिखा देती हूँ। मैंने अभी कलम लगाई थी और वो कितनी अच्छी से चल गई है, और पत्ता इसका कैसे लगाते हैं वो भी सब मैं आपको पूरा बताऊँगी। देखिए अभी थोड़े दिन पहले मैंने ये लगाया था एक कटिंग करके, तो ये तो मैंने देखिए इस तरीके से इतनी मोटी एक डंडी सी तोड़ ली थी और ये लगा दी थी, तो अब ये बहुत अच्छे से चल गई। और ये एक छोटे से ही मैंने बेकार के प्लास्टिक के ग्लास में लगा दिया था और अब मैंने इसमें इसमें शिफ्ट कर दिया इसको अच्छे से। और ये दो पत्ते मैंने उस बड़े प्लांट से तोड़े हैं। ये आपको नर्सरी में बहुत आसानी से मिल जाएगा patharchatta ka paudha के नाम से। और ये जैसे पत्ता है ना, इसको ऐसे लगा दो, ये देखिए इसको इस तरीके से लगा देंगे ना तो इससे भी प्लांट बन जाएगा। ये बहुत जल्दी ग्रो होता है ये। और ये जो पत्ता है ना, अगर आपको इसको ऐसे रख देंगे, बस ऐसे इसको रख देंगे ना, तो यहाँ साइडों में इसके प्लांट से बनने शुरू हो जाएंगे अपने आप, वो मिट्टी में पकड़ कर लेते हैं और बहुत सुंदर प्लांट इससे अच्छे से तैयार हो जाते हैं, फूल से फूल से बन जाते हैं। अभी वो मेरे पास प्लांट नहीं है, मेरा एक और चैनल है usha saini के नाम से, उसमें मैंने दिखाया है कि कैसे इसमें फूल से फूल से बन जाते हैं। बहुत ही फ़ायदेमंद ये प्लांट है और काफ़ी इस पे कमेंट होते हैं और कई लोग अपना मतलब फ़ायदा भी बताते हैं कि उनको हुआ फ़ायदा हुआ है। और इसी वजह से फिर मैं अपने इस चैनल पे भी इसको शेयर कर रही हूँ कि इस इस जो प्लांट को है ना, सबको घर में लगाना चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा गिफ्ट करने चाहिए ये प्लांट बनाने के बाद। अब इसका मौसम आएगा ऐसा कि ये बहुत ज़्यादा जल्दी ग्रो होगा और ये कहीं भी रख दो, हमेशा मेरा तो ये छत पे ही रखा रहता है, धूप में, छाँव में, बरसात में वहीं चल जाता है। इसमें खाद भी डालने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, सिंपल मिट्टी में ये प्लांट चलते हैं। हल्की फुल्की जैसे या तो गोबर की खाद हो या घर की चाय की पत्ती होती है ना, यूज करी हुई चाय बनाते हैं फिर वो छान के वो डाल दो, उससे भी इसको थोड़ी सी खाद मिल जाती है। ना भी अगर इसमें खाद डाल लेना, ये सिंपल मिट्टी में चलता है ये प्लांट। और इसके फ़ायदे इतने हैं कि आप एक बार इसका यूज करके देखना, इसका नुकसान कोई नहीं है। अगर आपको पता चल जाए ना कि आपको पथरी है, अभी कमी एमएम की है, शुरुआती है किडनी की, इसको शुरू कर दो आप खाना, तो बहुत जल्दी आपको रिजल्ट मिलेगा। और जब लोग बताते हैं ना इसके बारे में कि भाई हमने इसका खाया पत्ता और हमारी पथरी निकल गई, बिल्कुल एकदम साफ़ हो गई है, तो इसी वजह से फिर मैं ज़्यादातर कोशिश करती हूँ लोगों को बताने की, और जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका फ़ायदा उठा सके। सूजन कहीं हमारे आ जाए, फोड़ा निकल जाए, कान में दर्द हो, ऐसे में इसका इस्तेमाल करते हैं। मैंने हमेशा अपने घरों में ये इस्तेमाल करते हुए देखा है लोगों को कि इसका रस निकाल के कान में डाल लो अगर ज़्यादा कान में दर्द है। और जैसे इसका रस निकाल के भी पानी में मिला के पी सकते हैं। लेकिन अगर कोई बहुत ज़्यादा आपको बीमारी है, बड़ी बीमारी है, दवाई आप ज़्यादा दवाइयाँ खा रहे हैं, तो फिर उस उस समय तो आप थोड़ा सा डॉक्टर की सलाह लेके ही खाएं। लेकिन अगर आपको हल्का फुल्का जैसे कहीं दर्द है, एडियो में दर्द है, सूजन है, या जैसे किडनी स्टोन है, तो उसमें आप शुरू कर सकते हैं। इसमें आपको कोई नुकसान नहीं होगा, इसमें उल्टा फ़ायदा ही फ़ायदा होगा। और ये प्लांट इतनी जल्दी बन जाता है। बहुत कमेंट होते हैं मेरे चैनल पे उस पर कि आप बताइए कहाँ मिलेगा ये प्लांट। ये या तो किसी के जैसे घर में मिल जाए, पत्थरचट्टा ही बोलते हैं इसको, वहाँ से आप इसका एक कलम सी तोड़ के लगा लो इतनी, जैसे मैंने ये लगाई है, या फिर पत्ता भी ग्रो हो सकता है। नहीं तो ये बहुत महंगा प्लांट नहीं मिलता, नर्सरी में आपको बना बनाया प्लांट मिल जाएगा बीस तीस, ज़्यादा से ज़्यादा चालीस रुपये तक का। और आप, आप खुद भी इसका फ़ायदा उठाइए और दूसरों को भी आप बताइए इसके बारे में। और आपको ये कैसा लगा मेरा ये वीडियो पत्थर चट्टे के प्लांट के बारे में, आप बताना कमेंट में लिखकर। और दोस्तों एक बार इसको अगर आपको प्रॉब्लम है किडनी स्टोन की तो यूज करके ज़रूर देखना, इसका कोई नुकसान नहीं है। हल्का खारा सा होता है इसका टेस्ट, लेकिन ये फ़ायदेमंद बहुत है। जिसको जैसे यूरिन रुक जाता है ना, बाथरूम बाथरूम करने में प्रॉब्लम होती है लोगों को, खुल के नहीं आता, साफ़ नहीं होता बाथरूम, उ, उस समय भी ये बहुत फ़ायदा करता है। आप इसका एक बार यूज़ ज़रूर करें। और आज की मेरी यही वीडियो थी।